हेलो दोस्तों, मैं आरती आप सभी का नोटबुक आईएएस में हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो हम RO ARO के लिए एक इंपॉर्टेंट सीरीज चला रहे हैं, जिसमें क्या है कि जल्दी जल्दी से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वगैरह हैं जिनसे क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, तो इसलिए हम एक बार स्टार्ट करें ताकि हम जल्दी जल्दी चीज़ें प्रोवाइड कर सकें और आप एग्जाम्स के परिप्रेक्ष्य से क्या करें, जल्दी से हमारा वीडियो देखें और उनसे क्वेश्चन जो भी फंसते हैं। कि देखिए, हमने जो टॉपिक बनाया आज वो है इंपॉर्टेंट Constitution Amendment, जो हमारे संविधान संशोधन अभी तक हुए हैं, जो उनकी हिस्ट्री रही है, किस किस संविधान संशोधन में क्या संशोधन किया गया है, क्या ऐड किया गया है, क्या रिमूव किया गया है, इससे क्वेश्चन आपके हंड्रेड परसेंट पूछता है। तो यहाँ पर मैंने जल्दी जल्दी कवर करने की कोशिश की है ताकि अगर आप एग्जाम जा रहे हो, एग्जाम देने जा रहे हो और अगर आपने वो चीज़ कवर नहीं की है या आपको रिवीजन करना है तो आप यहाँ से देखें जल्दी से और सारा कवर कर पाएँ, क्योंकि ये क्वेश्चन आपने जरूर पूछता है और ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग क्या करते हैं, गलत ही करके आते हैं, क्योंकि वहाँ पर इतना कन्फ्यूज हो जाते हैं, हमें अच्छे से याद नहीं होती चीज़ें, कन्फ्यूजन में क्या होता है कि समझ में नहीं आता और हम गलत करके आ जाते हैं। तो हमसे गलती ना हो, क्योंकि इस पोर्शन से क्वेश्चन पूछता है, नंबर्स आपके पक्के हैं, छोटा सा पोर्शन है, पंद्रह मिनट का वीडियो आपका होगा, उसमें अगर आप सारा वीडियो अच्छे से ध्यान से देखेंगे तो आपके तीन से चार क्वेश्चन घुमा फिरा के या डायरेक्टली जरूर पूछता ही पूछता है। तो आप इसको अच्छे से पढ़ के जाइएगा ताकि इस पोर्शन से अगर कोई क्वेश्चन आए तो वो गलत ना हो, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। देखिए, RO ARO के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, अगर आप यूपी पीसीएस की प्रिपरेशन भी कर रहे हो ना, जो आपका मार्च में होने वाला, तो उसके लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है कि आपको ये सारे अमेंडमेंट्स पता होने चाहिए। क्वेश्चन डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपसे जरूर पूछता है इनसे, तो आपको ये सारी चीज़ें अपने दिमाग में रखनी है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। हमारा सबसे पहला जो सबसे नया अमेंडमेंट हुआ है अभी हाल ही में, एक सौ छहवां अमेंडमेंट हुआ है जो हमारा, उसमें क्या किया गया है, जो महिलाओं के लिए लोकसभा और राज्य विधानसभा में सीटों के आरक्षण को लेकर बहुत सारे मतलब बीस पच्चीस साल से लगातार चल रही थी कि हमें महिलाओं को मतलब लोकसभा हो या राज्य विधानसभा हो, वहाँ पे सीटें आरक्षित करनी चाहिए ताकि उनका रिप्रेजेंटेशन जो है बहुत कम है महिलाओं का। आप लोकसभा में देखिए शायद आपको कोई महिला मिलेगी, या राज्य विधानसभा में देखिए आपको वहाँ पे महिलाएं नहीं मिलेंगी। तो इसको लेकर के बहुत लंबे समय से चर्चा की जाती थी। तो हाल ही में दो हज़ार तेईस में फाइनली ये हमारा अमेंडमेंट करके एक्ट बना दिया गया है। तो वन तिहाई जो वन थर्ड जो मेंबर्स होंगे वो आएंगी कहाँ से, फीमेल्स होंगी। ये सारा रिजर्वेशन किया गया है सीटों का, उसके बारे में देखते हैं हम। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, लिखा है कि संविधान जो एक सौ छह संशोधन किया गया है विधेयक में लोकसभा और राज्य विधानसभा और नौ और दिल्ली विधानसभा में महिलाओं के लिए एक तिहाई वन थर्ड सीटें आरक्षित करता है। ये लोकसभा और राज्य विधानसभा में अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटों पर भी लागू होगा। मतलब कोई भी सीटें वगैरह हैं, चाहे वो अनुसूचित जनजाति जाति के लिए लागू आरक्षित हों उन पे भी लागू होगा, और नॉर्मल जो सीट्स वगैरह होती है उस पर भी लागू होगा। तो आपसे पूछता है अगर कि कितना परसेंट रिजर्वेशन दिया गया है, तो वन थर्ड रिजर्वेशन दिया गया है। आपका लोकसभा हो या फिर क्या हो, विधानसभा हो किसी स्टेट का, या फिर दिल्ली विधानसभा हो, ये तीनों जगहों पर वन थर्ड उनको रिजर्वेशन दिया जा रहा है, ठीक है। आपको इतना याद रखना है। आप बस याद रखिए क्या अमेंडमेंट किया गया है, नंबर कौन सा है, कौन से साल में हुआ, दो हज़ार तेईस में हुआ है। हमारा नेक्स्ट हमारा अमेंडमेंट है एक सौ चार, जो हमारा संविधान संशोधन हुआ उसमें क्या है, विधानसभाओं में एस सी एसटी के लिए सीटों की समाप्ति की समय सीमा सत्तर साल से बढ़ाकर अस्सी कर दी गई है। लोकसभा और राज्य विधानसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के लिए आरक्षित सीटों को हटा दिया गया है। देखिए क्या किया गया है, जो हमारी S C S T S C S T जो हमारे होते हैं, एस सी एस टी जो हमारा कम्युनिटी है, उनको सत्तर साल के लिए रिजर्वेशन दिया गया था विधानसभाओं में, तो उसको और बढ़ा दिया गया है क्योंकि समय सीमा उसकी पूरी हो गई, तो अब कितना कर दिया गया, अस्सी कर दिया गया है। और साथ ही जो हम एंग्लो इंडियंस, दो एंग्लो इंडियंस के लिए, मतलब दो या एक एंग्लो इंडियन जो भी हम लेते थे जिनके लिए आरक्षित थी सीटें, तो उनको हटा दिया गया कि अब कोई भी एंग्लो इंडियन का रिप्रेजेंटेशन नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, हमारा नेक्स्ट हमारा वन थर्ड एक सौ छः हमारा है अमेंडमेंट एक्ट क्या बोल रहा है, अनुच्छेद पंद्रह में खंड चार और पाँच में उल्लिखित वर्गों के अलावा अन्य वर्गों के नागरिकों के लिए आरक्षित रूप से कमजोर वर्ग के अधिकारी जो है अधिकतम सॉरी वर्गों के लिए अधिकतम टेन परसेंट आरक्षण। ये जो हमारा जो जनरल कैटेगरी के होते हैं ना, उनको दस परसेंट आरक्षण दिया गया है, उसी के बारे में बता रहा है, ठीक है। दस परसेंट आरक्षण दिया गया है ना, ई डब्ल्यू एस जिसको बोलते हैं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो हमारा ई डब्ल्यू एस दिया गया है। तो अगर आपसे ई डब्ल्यू एस पूछता है कि किस संविधान संशोधन के तहत दिया गया, तो वन थर्ड दिया गया है, एक सौ एक सौ तीन सॉरी, ठीक है, एक सौ तीन याद रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं, हमारा नेक्स्ट हमारा है एक सौ दोवां संविधान संशोधन जब किया गया हमारा एन सी बी सी जो है राष्ट्रीय पिछड़ा राष्ट्रीय राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग जो है को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया, बहुत छोटा है जो हमारा जो N C B C N C B C है उसको क्या दिया गया है, संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है, ठीक है। अगर आपसे बात करें कौन कौन से आर्टिकल में बदलाव किए गए हैं, तो तीन सौ अड़तीस बी है और तीन सौ बयालीस ए। आपसे अगर पूछता है कि जो एक सौ दो संविधान संशोधन हुआ है उसमें कौन से आर्टिकल से बदलाव किए गए, ऐड किए गए, तो थ्री थर्टी एट बी और थ्री फोर्टी टू ए, ये दो संविधान, दो आर्टिकल इससे रिलेटेड हैं, ठीक है। चल चलते हैं हमारे नेक्स्ट पे, हमारा जो सौवां संविधान संशोधन है वो किससे रिलेटेड है, भारत और बांग्लादेश के बीच भूमि विवाद जो भूमि समझौता हुआ था नाइनटीन सेवेंटी फोर में, आगे बढ़ाने के लिए बांग्लादेश के साथ कुछ एंक्लेव क्षेत्रों को आदान प्रदान किया, उल्लेख किया गया है। भारतीय संविधान की पहली अनुसूची में चार राज्य जो हैं असम, पश्चिम बंगाल, मेघालय के क्षेत्रों से संबंधित प्रावधानों में संशोधन किया गया है। तो जो हमारा जो हमारा जो बांग्लादेश का जो बॉर्डर डिस्प्यूट है ना, वहाँ पे कुछ एरिया जो आदान प्रदान किया गया है उससे रिलेटेड है। तो आपसे अगर पूछता है कि जो हमने बांग्लादेश के साथ जो ज़मीन विवाद जो है हमारा बहुत सारा चल रहा है, जो आदान प्रदान ज़मीन का वो कौन से संविधान संशोधन के तहत किया गया है, तो समय संविधान संशोधन के तहत किया गया, ठीक है। हमारा नाइन्टी सेवन अमेंडमेंट क्या बोलता है, सहकारी समितियों को संवैधानिक दर्जा दिया गया है। जो हमारी सहकारी समितियां होती हैं उनको संवैधानिक दर्जा किस अधिनियम के तहत दिया गया है, संविधान संशोधन के तहत दिया गया है। तो हमारा है जो कौन सा है, नाइन्टी सेवन है, ठीक, नाइन्टी सेवन, ठीक है, नाइन्टी सेवन है। सहकारी समितियों के गठन के अधिकार को मौलिक अधिकार बनाया गया है, नाइनटीन आर्टिकल नाइनटीन के तहत हमें दिया गया है ना। नाइनटीन आर्टिकल जो नाइनटीन हमारा वो बोलता है कि आप कोई भी संगठन या सहकारी समिति बना सकते हो, ठीक है, मतलब बिना हिंसा फैलाए, मारपीट नहीं करनी, बिल्कुल बहुत शांति से। सहकारी समितियों को बढ़ावा देने के लिए राज्य नीति का एक नया निदेशक सिद्धांत भी है, फोर्टी थ्री बी राज्य के निदेशक जो हमारे डी पी एस पी हैं उसमें भी एक फोर्टी थ्री बी आर्टिकल है, उसके तहत भी राज्यों को बोला जाता है कि आप जो सम, जो हमारे आ, सहकारी समितियाँ उनको बढ़ावा दीजिए, क्योंकि बहुत बहुत क्या होता है जो ग्राउंड लेवल पे चीज़ें होती हैं ना, वहाँ पे जो फाइनेंशियल मतलब हेल्प मिलती है लोगों को, गरीबों को, या कुछ लोन वगैरह लेना होता है तो वो ये इन्हीं के पास जाते हैं, इसलिए अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। सहकारी समिति के समितियों के लिए संविधान में नया भाग जोड़ा गया है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पे हम। नेक्स्ट हमारा आर्टिकल संविधान संशोधन कौन सा है, नाइन्टी फाइव, जो पचानवेवां संविधान संशोधन जो 2009 में किया गया था, उसमें क्या है, एस सी एस टी के लिए सीटों के आरक्षण और लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में एंग्लो इंडियन के लिए विशेष प्रतिनिधित्व को 10 साल की और अवधि के लिए बढ़ाया गया। देखिए पहले क्या किया गया था, एस सी एस टी और एंग्लो इंडियन जो हमारा उनका था क्या, पहले बढ़ाया गया था, फिर अभी हटा दिया गया है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट में हमारा नाइन टू नाइन्टी टू। देखिए सारे अमेंडमेंट इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको याद रखना है कब कौन सा हुआ था और थोड़ा थोड़ा दिमाग में रखना है कि किसमें क्या चीज़ें ऐड की गई हैं, रिमूव की गई, ठीक है। जो नाइन्टी सेकेंड में अगर बात करें बयासी, बयासी जो हमारा नाइन्टी टू है उसमें है बोडो, डोंगरी, मैथिली और संथाली को आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया है। कुल अब आधिकारिक भाषाओं को अठारह कर दिया गया है, मतलब पहले अठारह थी, टोटल अठारह थी पहले, फिर क्या है बाईस कर दिया गया। अभी आपसे पूछे ना कि हमारी कितनी भाषाएं हैं, तो टोटल बाईस भाषाएं हमारे संविधान में है, जिसमें कि आपसे पूछे कि जो चार भाषाएं जिनको ऐड किया गया दो हज़ार तीन में नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट के तहत कौन कौन सी है, तो बोडो, डोंगरी, मैथिली और संथाली है, ठीक है। इनको दो हज़ार दो में दो हज़ार तीन में ऐड किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हमारा कौन सा एटी एट्थ अमेंडमेंट है। हम जा रहे हैं नए से पुराने की तरफ, ठीक है, आप याद रखिएगा। एटी एट्थ अमेंडमेंट जो हमारा हुआ दो हज़ार तीन में, इसको देखें अगर तो बोला है सेवा कर का प्रावधान आर्टिकल टू सिक्सटी एट ए के तहत किया गया है, संघ द्वारा लगाया गया और संघ और राज्यों द्वारा एकत्र और विनियोजित किया गया है। सेवा का जो सर्विस टैक्स वगैरह उससे रिलेटेड ये आर्टिकल हमारा रहा है, ठीक है। ये तो इंपॉर्टेंट नहीं, बस आप इसको याद रखिएगा, ठीक है। चलते हैं हम नेक्स्ट हमारे संविधान संशोधन पर। हमारा जो एटी सिक्सवां संविधान संशोधन है, छियासीवां जो संविधान संशोधन बोलता है छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देनी है। ये हमारा किसके तहत किया गया है, आपसे पूछा जाए कि छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए जो निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान है वो कौन से संविधान संशोधन के तहत किया गया है, तो छियासीवें संविधान संशोधन के तहत किया गया। और आर्टिकल की बात करें तो फिफ्टी वन ए के तहत ये नया मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया है। यह हमारा डी पी एस पी में है, सॉरी मौलिक कर्तव्य में जोड़ा गया है हमारा। और आर्टिकल हमारा बात करें तो फिफ्टी वन ए है, ठीक है। भारत के प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य होगा कि वे छः से चौदह वर्ष की आयु के सभी बच्चों, बच्ची बीच के सभी बच्चों या, या वार्ड को शिक्षा के अवसर प्रदान करें, ठीक है। सभी बच्चों को शिक्षा प्रदान करने का अधिकार। हमारा बात है सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट जो हमारा है, शहरी म्यूनसिपैलिटीज जो होती हैं, आपसे पूछा है सेवेंटी फोर कहाँ से शहरी और स्थानीय निकायों को संवैधानिक दर्जा दिया गया है। भारतीय संविधान में नया भाग जोड़ा गया है और बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई है जो म्यूनसिपैलिटीज है उससे रिलेटेड है ये। नेक्स्ट देखते हैं हमारा सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट जो हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, नाइनटीन नाइनटी टू में आया था। पंचायती राज संस्थाओं को कौन से संविधान संशोधन के तहत अगर ऐड किया गया तो आपसे पूछा तो सेवेंटी थर्ड जो अमेंडमेंट किया गया तो उसके तहत, उसके तहत ही जोड़ा गया है। भारत संविधान में पंचायती राज संस्थाओं और उनसे संबंधित प्रावधानों को मान्यता देने के लिए एक नया भाग जोड़ा गया है, ठीक है। और बोला क्या, ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई है, ठीक है।
नेक्स्ट हमारा सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1992 है। सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट 1992 में क्या बोला गया है? कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली भाषाओं को संविधान के आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया था। आप पीछे देख चुके हैं ना, हम चार को ऐड कर चुके हैं, उसके पहले बैकग्राउंड में जा रहे हैं हम। तो नाइनटीन नाइन्टी टू में सेवेंटी फर्स्ट जो अमेंडमेंट हुआ था उसमें कौन कौन सी भाषाएं जोड़ी गई थी? कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली, ये तीन और जोड़ी गई थी। देखिए जब हमारा संविधान मूलतः बना था तो ओनली फोर्टीन भाषाएं उसमें ऐड थी। धीरे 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 क्रम चला है, पंद्रहवीं ऐड हुई, सोलहवीं ऐड हुई, सत्रहवीं, अठारहवीं, उन्नीसवीं, अभी टोटल हमारे पास कितनी? टोटल बाईस है, ठीक है। तो बोला आधिकारिक भाषाओं की कुल संख्या बढ़कर अठारह हो गई, अभी अठारह हो गई। देखिए हमने इसके बाद चार कितनी ऐड की हैं वो आप पीछे देखा, मैंने बताया आपको ना, चार हमने ऐड कर चुके हैं, उसके पीछे हम बैकग्राउंड में जा रहे हैं। नेक्स्ट अगर देखें तो सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट हुआ था नाइनटीन नाइन्टी वन में, केंद्र शासित प्रदेश जो दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी के क्षेत्र में क्षेत्र दिल्ली है का विशेष दर्जा प्रदान किया गया। तो अगर आपसे पूछता है कि केंद्र शासित प्रदेश जो दिल्ली है, दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र कब बनाया गया था, तो नाइनटीन नाइन्टी वन में सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट करके बनाया गया था, ठीक है। चलते हैं और इससे नीचे सिक्सटी फाइव अमेंडमेंट जो है हमारा है, अनुसूचित जाति, हमारी अनुसूचित जनजातियों के लिए बहुसदस्यीय राष्ट्रीय आयोग की स्थापना की गई और अनुसूचित जाति जनजातियों के लिए एक विशेष अधिकारी के कार्यालय को हटा दिया गया, ठीक है, अधिकारी के कार्यालय को हटा दिया गया, इसमें ये दिया गया, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट हमारा सिक्सटी वन अमेंडमेंट जो है ये बहुत पूछता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आपसे पूछता रहता है। लोकसभा और विधानसभा चुनाव के मतदान की आयु जो है इक्कीस से घटाकर अठारह कर दी गई। आपसे ये बहुत पूछता है, देखिए इलेक्शन वगैरह आने वाले भी है तो आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है, कि ये जो हमारा संविधान संशोधन किया गया है आयु को आयु को लेकर के वो कौन से संविधान संशोधन से किया गया है। तो हमारा इकसठवां है और इक्कीस से घटाकर कितनी कर दी गई थी, अठारह कर दी गई थी। अगर हम बात करें संविधान संशोधन सॉरी आर्टिकल की, तो three two six, three two six जो हमारा आर्टिकल है उस पर ये चीज़ें की गई हैं, ठीक है। थ्री टू फोर हमारा किसका है बताइए, आप कंफ्यूज मत होइएगा। थ्री टू फोर हमारा है भारतीय निर्वाचन आयोग का, भारतीय निर्वाचन आयोग। देखिए बात हमारी इलेक्शन की हो रही तो हमें पता होना चाहिए निर्वाचन आयोग कहाँ पे होता है। निर्वाचन आयोग जो हमारा है वो थ्री टू फोर में दिया गया है और थ्री टू सिक्स में हमारा आर्टिकल है इससे रिलेटेड, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर, नेक्स्ट अमेंडमेंट पे। नेक्स्ट हमारा है फिफ्टी टू अमेंडमेंट एक्ट जो है नाइनटीन नाइनटीन एटी फाइव में किया गया था। दल बदल विरोधी कानून के लिए एक नई दसवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। दसवीं अनुसूची किससे जोड़ी गई थी? दल दल बदल से रिलेटेड है, आपको याद रखना है, ये आपसे बहुत पूछता है, दल बदल से रिलेटेड है ये। दल बदल से क्या क्यों क्या कहते हैं, ऐसा होता था ना कि कभी कोई कोई मेंबर कभी इस पार्टी में कभी उस पार्टी में, मेजोरिटी कभी इधर कभी उधर, स्टेबिलिटी नहीं आ पा रही थी हमारी, तो इसलिए चीज़ें ऐड की गई थी। ये हमारा है फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट जो है ये इंपॉर्टेंट है, और इसके बाद जो आएगा ये दो इम्पोर्ट दो अमेंडमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है अपने आप में। तो चवालीसवां संविधान संशोधन कब किया गया था? नाइनटीन सेवेंटी एट में किया गया था। संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों के, जब अगर पूछा है संपत्ति का अधिकार पहले कहाँ पर था, आर्टिकल थर्टी वन, थर्टी वन में था, उसको हटाकर कहाँ रख दिया गया है, थ्री हंड्रेड ए में रख दिया गया है। पहले वो मौलिक अधिकार था, अब उसको सिर्फ क्या बना दिया गया है, कानूनी अधिकार। बात करें कौन से संविधान संशोधन के तहत, तो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के तहत किया गया। अब फिर इसमें क्या आपातकाल की घोषणा केवल कैबिनेट द्वारा राष्ट्रपति को दी गई लिखित सलाह के आधार पर की जाएगी, इसमें ये भी ऐड किया गया था।
कि अगर आप किसी भी एरिया पे राष्ट्रपति शासन लगाते हो या आपातकाल की घोषणा, सॉरी, आपातकाल की घोषणा करते हो तो क्या हुआ, कैबिनेट के कैबिनेट के द्वारा आपको लिखित लिखित रूप से सलाह दी गई होगी तभी माना जाएगा, तभी ये इम्पोज किया जाएगा। फिर नेक्स्ट हमारे क्या, संसद और राज्य विधानसभाओं में कार्यवाही के बिना सेंसरशिप के स्वतंत्र रूप से रिपोर्ट करने का, का मीडिया का अधिकार, मतलब क्या है। नेक्स्ट हमारा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है वो है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 में हुआ था, जिसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी बोला जाता है। ठीक है, आप ये याद रखिए कि इसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी बोलते हैं क्योंकि इसमें जो भी चेंजेस हुए हैं ना अपने आप में बहुत बड़े लेवल पर हुए हैं और उनसे हमारा संविधान अभी चल रहा है। जो चीज़ें बहुत कन्फ्यूजन में थी पहले वो भी ठीक हुई हैं और नए बहुत सारी नई नई चीज़ें ऐड भी हुई हैं। तो देखिए अगर हम बात करें प्रस्तावना में कौन कौन सी चीज़ें ऐड की गई हैं, तो प्रस्तावना में तीन नए शब्द ऐड किए गए थे। बात की जाए तो पहला समाजवादी है, दूसरा धर्मनिरपेक्ष है, तीसरा ये, ये कट कर लीजिएगा, I think miss typing mistake हो गई है, यहाँ पे होगा अखंडता। ठीक है, अखंडता है। तो तीन शब्द कौन कौन से, समाजवादी है, धर्मनिरपेक्ष है और अखंडता है, ये शब्द जोड़े गए थे। बात करें नेक्स्ट तो पांच विषयों को राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया था। पांच विषय जो है उनको राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया था। अगर बात करें कौन कौन से विषय हैं तो शिक्षा हो गया, जंगल हो गया मतलब फॉरेस्ट हो गया, बाट और माप हो गया, जंगली जानवरों और पक्षियों का संरक्षण हो गया, न्याय का प्रकार, न्याय का प्रशासन हो गया। ये पांच जो हमारे टॉपिक्स हैं, ये जो सब्जेक्ट हैं, ये कहाँ से राज्य सूची से समवर्ती सूची में ट्रांसफर किए गए हैं। बात करते हैं हमारा नेक्स्ट जो है, भाग को प्रशासनिक मामलों से निपट निपटने वाले निपटाने वाले ट्रिब्यूनल और अन्य मामलों के लिए ट्रिब्यूनल के रूप में भी जोड़ा गया था। उच्च न्यायालय जो हमारे ट्रिब्यूनल्स होते हैं उनको अगर बा, बात किया कौन से संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था, तो हमारा फोर्टी सेकेंड जो Constitution Amendment है उसके तहत जोड़ा गया था। उच्च न्यायालयों की न्यायिक समीक्षा की शक्ति में कटौती की गई थी यहाँ पे, ये बाद में हटा दिया गया था चीज़ें, क्योंकि देखिए जो न्यायालय वगैरह है ना उनकी जो न्यायिक समीक्षा की शक्ति है वो अपने आप में हमने बोला है बहुत जगह आप देखेंगे मिलेगा उसको हमारा आ, मतलब फंडामेंटल जैसे होता है ना बेसिक स्ट्रक्चर होता है हमारा संविधान को, उसको ये इसके तहत काउंट किया गया है। समान न्याय को बढ़ावा देने के लिए और गरीबों को मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान करने के लिए अनुच्छेद थर्टी नाइन ए जोड़ा गया था। इसमें पर्यावरण की रक्षा और सुधार करने के लिए वन और वन्यजीव की रक्षा के लिए फोर्टी एट ए भी इसमें जोड़ा गया था। ठीक है, याद रखिएगा आप। जो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट है ना वो केशवानंद भारती मामले के लिए बहुत चर्चा में रहा है, जो उन्होंने बताया था मौलिक अधिक सॉरी जो हमारा मतलब बेसिक स्ट्रक्चर है उससे रिलेटेड ये बहुत मुद्दा चला था और बताया था उन्होंने कि बेसिक स्ट्रक्चर क्या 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 चीज़ें हैं, ये सब सुप्रीम कोर्ट पर निर्भर करता है कि वो बताएंगे कि बेसिक स्ट्रक्चर हमारा क्या और कैसे होता है। ठीक है, उसको हम अलग से बढ़ेंगे क्योंकि जो केशवानंद भारती वाला मामला है वो बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा टॉपिक है, उसको हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट देखेंगे तो थर्टी सिक्स अमेंडमेंट जो एक्ट हमारा नाइनटीन सेवेंटी फाइव में हुआ है वो कौन सा है, तो सिक्किम को भारत का एक पूर्ण राज्य बनाया गया था। तो सिक्किम को भारत का पूर्ण राज्य अगर पूछा है कि कौन से अमेंडमेंट के तहत बनाया गया था, कब बनाया गया था, नाइनटीन सेवेंटी फाइव में थर्टी सिक्स अमेंडमेंट के तहत बनाया गया था। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है थर्टी फर्स्ट अमेंडमेंट का नाइनटीन सेवेंटी टू क्यों किया गया था, तो लोकसभा सीटों को पाँच सौ पच्चीस से बढ़ाकर पाँच सौ चौवन किया गया था। ये छोटे छोटे अमेंडमेंट है हमारे सारे। <coughs> नेक्स्ट देखिए अगर हमारा क्या है ट्वेंटी सिक्स अमेंडमेंट जो है नाइनटीन सेवेंटी वन में किया गया था, तो देसी रियासतों के पूर्ण शासकों के प्रीवी पर्स और विशेषाधिकार समाप्त कर दिए गए थे। तो आपसे अगर पूछता है <laughs> सॉरी, तो अगर आपसे पूछता है कि जो देसी रियासतों के जो शासक थे उनको प्रीवी पर्स वगैरह दिया जाता था या विशेषाधिकार वगैरह, तो उनका उनकी समाप्ति कौन से संविधान संशोधन के तहत किया गया था, तो ट्वेंटी सिक्स। ओके, बात करें ट्वेंटी फाइव अमेंडमेंट की, तो संपत्ति के मौलिक अधिकार में कटौती की गई थी, बताया है थर्टी वन को थ्री हंड्रेड ए में रख दिया गया है और संविधान मौलिक मूल अधिकार को हटा करके उसको कानूनी अधिकार बना दिया गया है। ट्वेंटी सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट की बात करें अगर, तो उसमें लिखा हुआ है सिंधी भा, जो भाषा है भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में भाषा <coughs> सॉरी हाँ ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट की बात करेगा तो नाइनटीन सिक्सटी सेवन में हुआ था। जो सिंधी भाषा है, सिंधी भाषा को भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में भाषा मतलब शामिल किया गया था, ठीक है। थोड़ा सा लैंग्वेज गलत है, ध्यान से देख लीजिएगा। तो सिंधी भाषा को शामिल किया गया था आठवीं अनुसूची में। थर्टी थर्टीन अमेंडमेंट की बात करें तो आर्टिकल जो हमारा थ्री सेवेंटी वन ए है के तहत विशेष दर्जे के नागालैंड का गठन किया गया था। मतलब अगर आपसे पूछता है कि नागालैंड का गठन जो किया गया है वो कौन से संविधान संशोधन के तहत किया गया है, तो थर्टीन अमेंडमेंट के तहत किया गया है। और अगर पूछे कि आर्टिकल कौन सा रिलेटेड है नागालैंड से, तो है थ्री सेवेंटी वन ए, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। चलते हैं हमारा बारहवें जो हमारा संविधान संशोधन किया गया था नाइनटीन सिक्सटी टू में किया गया था, तो गोवा हो गया, दमन और दीव हो गया, केंद्र शासित प्रदेश के रूप में भारतीय संघ में शामिल किया गया था। बाद में गोवा को क्या बना दिया गया, स्टेट बना दिया गया, ठीक है। जो टेंथ अमेंडमेंट किया गया था दादरा नगर और हवेली को केंद्र शासित प्रदेश के रूप में भारतीय संघ में शामिल किया गया था। तो अगर आपसे पूछता है कि दादरा नगर हवेली को आ, कब आ, आ, मतलब कब केंद्र शासित ये यूटी बनाया गया था भारत का भारत का, तो 1961 में टेंथ अमेंडमेंट के तहत बनाया गया था, ठीक है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट से सारे मैंने कवर कर दिए हैं। तो क्विक रिवीजन है, ज़्यादा डेप्थ पे नहीं गए हैं, आपको बस ऊपर ऊपर से बताए गई हैं, कुछ चीज़ें डिटेल में ज़्यादा मतलब ज़्यादा डिटेल्स नहीं है, बट जितनी रिक्वायरमेंट थी आपके RO ARO के एग्जाम्स के हिसाब से वो सारा कवर कर दिया गया, ताकि आप जल्दी से क्विक रिवीजन अगर करना चाहें अमेंडमेंट्स का तो यहाँ से कर सके, ताकि अगर क्वेश्चन यहाँ से कुछ ऐसा पूछता है तो आप उसको अच्छे से कवर कर पाएँ, ठीक है। तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारा वीडियो लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, ताकि आने वाले ऐसे वीडियोज़ आपका आपको जो भी वीडियोज़ हमारे हैं ऐसे जो मतलब आपके लिए हेल्पफुल होने वाले एग्जाम्स में बहुत अच्छे से, तो उनको अच्छे से कवर करिएगा, ठीक है। चलिए हैव अ गुड डे, आप हमसे जुड़े रहिएगा और अच्छे से पढ़ाई करते रहिएगा। Have a fun.